गरेलू उपाय में आप सबी का हाथ दिख स्वागत हैं और आज मैं आपको पताने वाला हूँ मा की पारत पतिमा घर लाने से क्या फायदा होता है और इसे क्यों लाना चाहिए और इसकी पूजया कैसे करने चाहिए और इसमें कौन सा मंतर पढ़ना चाहिए इसके बारे में आपको मैं आज बताने वाला हूँ अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को आंते तक देखते रहें रभी पुश्मी में पुश्यामरित संयोग में मा लक्षमी की पारत से बनी या पारे से बनी मूर्ती खरीदना अत्यंत शुब माना जाता है माता लच्मी धन, सुख, खुशिया, वैभाव, सवभाग्य, संपत्ति सफलता, प्रगती और एश्वर की देवी है रवी पुश्य के दिन लक्षमी उपासना के में पारत लच्मी का समरणवा पूजन अपार खुशहाली देने वाला है आर्थिक परिशानियों को दूर करने वाला है व्यवसाय में बढ़ोतरी और नौकरी में तरक्की के लिए पारत से बनी लक्षमी प्रतिमा के पूजन का विशेश महत्व है और आगे मैं आपको बताने वाला लच्मी जी की पूजा किस तरीके से करने चाहिए पारत मुर्ति की और इसमें किस मंत्र का जाप करना चाहिए इसे द्यान से आप दुनियेगा लच्मी के पूजनों लच्मी के पूजनों खरीदने से पहले इच्छुक व्रति को सबसे पहले इस्तनान कर खुद को पवित्र बना लेना चाहिए रवी पुष योग वाले दिन शुव चौगड़ी में पारत लच्मी की प्रतिमा घर लाकर पूजा करनी चाहिए उपासना के दौरान एक विशेश मंत्र का जाब करने से हर तरह का आर्थिक संकर दूर होता है वह मंत्र मैं आपको बताने वाला हूँ और इसे डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूँगा इसे आप वहां से भी पढ़ सकते हैं अब जब पूजा कर रहेंगे उस समय भी इसे पढ़ सकते हैं ओम श्री विग्णा राय पारदेश्वरी महालच में नमा यह मंत्र है इसे आपको पूजा के समय जब करना है मालच मी को लाल चंदन अक्षत लाल वस्त्र दूद से बने पकवान चाहा दें चाहिए इसके बाद माता को 108 रंग, 108 लाल रंग के फूल अर्पित करें ध्यान रहे फूल बासी या सड़े हुए ना हो क्योंकि आज कल बाजारों में बासी फूल रखते हैं, अगर आप ऐसा करते हैं, बासी फूल को लाकर चड़ाते हैं, तो आपको कभी इसका फल प्रात्न नहीं होगा इस मूर्ति का दिवाली को के दिन एक रोज पूजन करना चाहिए, फिर इसे तिजोरी में सापित कर देना चाहिए आशा करता हूँ, आपको मिरे द्वारा दी गई है, जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो इसे लाइक और शेर करना ना भूले, अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल यह सुझाव चल रहा हूँ, तो इसी कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले और दोस्तों, अगर आपका हमारे यह वीडियो आपने हमारे यह चैनल घरेलू पाय अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो इसे तुछ सब्सक्राइब कर लें, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार